दोस्तों नमस्कार मैं हूँ S.B. सिंगु जागर और आप देख रहे हैं रत निसिखा टाइम्स पोल्टी संसार में आपका स्वागत है हमारा आज का विसे है बुंदेलखंड महला समर्दीकरड ब्राइलर पालन योजना इस योजना के तहत बुंदेलखंड के साथ जन्पदों की ग्रामीर महलाओं की आर्थिक दसा सोधारने के लिए उन्हें तीन बार बॉाइलर चिक उनको खिलाने के लिए फीड और उपचार के लिए दवाईया दी जा रही है यही नहीं मुर्गी पालन का सेट बनाने के लिए 10,000 रुपए भी मिल रहे हैं यह योजना बिलकुल फूरी है इस रकम की ना तो कोई EMI आएगी और ना ही लोटानी पड़ेगी दोस्तों आप जानते हैं कि रत्न सिखा टाइम्स एक एग्रो बेस समाचार पत्र पोर्टल और न्यू चैनल हैं हम समय समय पर अपने पाठकों और दर्सकों की डिमांड पर किसी पसुपालन और पोल्ट्री सेक्टर से जुड़ी विभिन तरह की समस्याओं और योजनाओं पर चर्चा करते आ रहे हैं हमरे आगे आने बाले कई एपिसोड सरकारी योजनाओं पर आधारित होंगे जिनमें हम पसुपालन बिभाग नावार तता क्रिसी बिभाग में ऐसी कौन-कौन सी उजनाओं चल रही है और उनका लाब हमारे किसान भाईयों को कैसे मिलेगा इस पर बिस्तार से चर्चा करेंगे मित्रो आप लोगों के ज्यादातर सवाल बैंकों से जुड़े हैं ज्यादातर लोगों के फाइल बैंकों में आटक जाती हैं जिससे उनका लोन सेंक्सन नहीं हो पाता ये एक गंभीर विसे है इस पर भी हम आगे आने वाले एपिसोड में विस्तार से चर्चा करेंगे आज की स्कीम हमारी बेहनों के लिए हैं आज हम जिस स्कीम पर चर्चा कर रहे हैं वै आ तो 2018-19 में ही गई थी लेकिन चालू अब जाकर हो पाई है तमाम तरह की बिवहारी की दिक्तें और कोरोना जैसी महामारी आ जाने से यह योजना ठंडे बस्ते में चली गई थी लेकिन इसे लेकर निदे साले इस्तर के अधकारियों ने खुब पहल की सरकार और सासन को इसे चालू करने के कई प्रस्ताव भेजे पढ़ाम सरूपी जना चालू हो चुकी है इसके पहले फेच के लाभार्जियों को चूजे बित्रत का कार किया जा चुका है मैं डाक्टर एके जादौन हमारे यहां निशुलक चूजे दवा दाना बित्रत किया जाता है इनका चैन मुख्यवका सदिकारी महुदे की अधिक्षिता में गठित समेट द्वारा किया जाता है मूल रूप से ये ग्रामसवा परदान और पस्च्च के सदिकारी द्वारा चैनित कर भेजे जाते हैं जिसमें महलाएं होती है और उस गाउं के मूल निवासी होती है और उनको मुर्गी पालने का आद्वाव रहता है तो वहां से लिस्ट तैयार होकर जब जिले इस सर पर आ जाती है तो मुख्यवका सदिकारी महुदे द्वारा उल्टी प्रोग्र चैनित सूची को फाइनल के जाता है तदो परांत इनको पचास चूजे 28 करीब 28 किलो राशन दवाईयां दी जाती है लावार्चियों को साथ दिवसी पर सिच्छर भी दिया जाता है तो पच्छ किस्चा दिकारी द्वारा विकास करने इस तर पर या उनके किसी गाउं में लावार्चियों को एक तर पर ग्राम इस पर भी संपादित करा दिया जाता है दोस्तों यह यहुजना बुंदेल खंड के साथ जनपदों के लिए हैं इन साथ जिलों में जालाउन हमीरपूर ललित पूर जहासी बांदा महवा और चित्र कूर जनपद से सम्मंद कोई भी म पहला इस योजना के लिए आवेदन कर सकती हैं इन छेत्रों में आने वाली महलाई यद मुर्गी पालन को अपना ब्यवसाय बनाना चाहती है तो वे अपने बलाग इस्थित पसु चिकतसाले पर संपर कर योजना के लिए एपलाई कर सकती हैं बलाग से चैन होने के बाद वेफायल उस जिले के मुख पसुचिकित साधिकारी के यहां ट्रांसपर कर दी जाती है, मुख पसुचिकित साधिकारी कारियाले में सभी प्रपत्रों की जाच परताल के बाद, ये फायल सीडियो यानि मुख विकास अधिकारी के पास चली जाती है, सीडियो इस पर अंतिम मोहर लगाते है यानि फाइनल दस्तकतियत सीडियो के हो गए तो 90 प्रत्सत आपको योजना का लाब मिलने की संभावना हो जाती है बेनो योजना की पूरी कास 30,700 रुपए की है जो लाब भारती को तीन बार में दी जाती है पहले फेज में आपको सेट बनाने के लिए 10,000 रुपए 50 ब्राइलर चिक और उन्हें खिलाने के लिए दाना और दवा दी जाएगी लगबग 40-50 दिन में आपको आपका ब्राइलर तयार हो जाएगा उसे बेचने के बाद 15 दिन का समय आपको बाड़े की सबसफाई के लिए मिलेगा इसके बाद आप उना बच्चों की मांग कर सकती है पहले फेज की तरह ही दूसरे फेज में भी 50 चिक दाना और दवा दी जाएगी इस तरह से एक साल में कुल मिलाकर तीन बार 50-50 की संख्या में चिक दिये जाते हैं बले जलों में 17-1800 तथा चोटे जनपदों में 12-1300 लावारतियों का चैन किया जा रहा है हमारी जानकारी के मताबिक ये योजना फिलाल दो बरसों के लिए है और दोनो बरसों में इसके तहट तकरीबन 22-801 महलाओं को इस योजना का लाब देने का लक्ष है तो हम समझते हैं कि आपको सारी स्कीम समझ में आ गई होगी यद फिर भी कोई बात रह गई हो तो हमें कमेंट सेक्शन में जाकर जरूर बताएं हम आपको वहीं पर इसका उचित समाधान भी बता देंगे यद फिर भी समझ में नहीं आया तो अगले एपिसोड में इसे और पिस्तार से समझा दिया जाएगा तो आपको ये इसकीम कैसी लगी हमें फटा फट बताएं आगे आपको किस योजना किसम नहर में जानकारी चाहिए वह बताते रहें नमस्कार